हेलो my dear ones, आज इस वीडियो में बात करने वाली हूँ मैं autophagy के बारे में। Autophagy kya hai और ये कॉन्सेप्ट कैसे पॉपुलर हुआ और इसका हमारी एनिशिएंट साइंस से क्या संबंध है, क्या उसके बेनिफिट होते हैं, कैसे आप एक्टिवेट कर सकते हैं और किस तरह से ये आपके लिए पूरा लाइफ लॉन्ग बेनिफिशियल रहेगा। मैं सब कुछ बहुत ही अच्छी तरीके से सिंपल वर्ड्स में आपको समझाऊंगी। अब हम इसको समझना, सीखना और अपनी ज़िंदगी को बेहतर करना शुरू करें उससे पहले आप सबसे पहले ऐप को डाउनलोड कर लीजिए ताकि आप ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करें, क्योंकि उससे भी autophagy activate होती है। आप मेडिटेशन करेंगे, है ना, किसी भी फॉर्म में एक्सरसाइज करते हैं तो उससे भी autophagy आपकी एक्टिवेट होती है। तो इसलिए एक्सरसाइज करना तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आप शुरू करते हैं। सो ये हैं डॉक्टर योशिनोरी ओसुमी। अब ये एक सेल बायोलॉजिस्ट हैं। अरे बायोलॉजिस्ट और Psychologist, हाँ भाई, जब बॉडी एंड माइंड एक साथ काम करते हैं, हम साइकोसोमेटिक हैं, सो फिर एक Psychologist और एक बायोलॉजिस्ट साथ में मिलकर autophagy के बारे में क्यों नहीं समझा सकते? समझा सकते हैं ना। सो, इनको नोबेल प्राइज़ दिया गया है 2016 में, और तब से ये autophagy का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो गया। अब यहाँ पर थोड़ी सी अनफॉर्चुनेट बात ये है, इनके लिए तो अच्छी बात है इन्हें नोबेल प्राइज़ मिला, लेकिन हमारे जो autophagy के कॉन्सेप्ट को बहुत ही प्राचीन समय से fasting के रूप में प्रमोट किया जा रहा था, उस पर हमने कोई ख़ास ध्यान दिया नहीं। सूरज निकलने के बाद खाओ, सूरज ढलने के बाद खाना बंद कर दो, जितनी भूख हो, अगर भूख हो तो ही खाओ, ये सब जो कॉन्सेप्ट हमेशा से आयुर्वेद बता रहा था, हमारे बहुत सारे शास्त्रों में भी इस चीज़ का बहुत वर्णन है। बहुत सारे इस तरह से ऋषि मुनि, बहुत सारे ऐसे पंडित, हर मतलब जो ज्ञानी व्यक्ति आप जिनको कह सकते हो, स्वामीज ने, स्पिरिचुअल गुरुज ने, सब ने ये सब बातें बहुत अनेकों बार रिपीट हो चुकी हैं, लेकिन इस पर कोई ख़ास ध्यान सबने नहीं दिया। बल्कि fasting का भी हमने मतलब खूब फल खाओ, है ना, बड़े सारी चीज़ें, कभी आलू भून के खा लो, कभी मखाने भून कर खा लो, कभी कुछ कर लो, मतलब fasting को भी हमने बस एक डिफरेंट काइंड का फूड ट्रीट बना कर रख दिया। सो, कहते हैं ना कि कभी-कभी ऐसा होता है कि देर आए दुरुस्त आए वो वाली बात भी हो जाती है। तो अभी जब तक हमने नहीं सुना, नहीं सुना, कोई बात नहीं। अब जब मॉडर्न तरीके से भी इसको प्रेजेंट किया जा रहा है, इस कॉन्सेप्ट को पॉपुलर किया जा रहा है, और जो लॉजिकल ब्रेन है, जो नहीं मानते वो उन पुरानी बातों को, उन सबको भी अब मानने पर मजबूर होना ही पड़ेगा, क्योंकि आपको समझना है कि ये autophagy कॉन्सेप्ट आपको नया जीवन दे सकता है, तमाम तरीके की बीमारियों से छुटकारा दे सकता है। अब इसमें दो वर्ड हैं, autophagy. ऑटो का मतलब क्या है? स्वयं, और फेजी मतलब खाना, टू ईट। सो यहाँ पर जो autophagy है इसका मतलब होता है, ऑटो मतलब सेल्फ, और फेजी का मतलब होता है टू ईट, खुद को खाना। <laughs> जी, खुद को खाना। अब क्या है, मैं आपको समझाती हूँ। हमारी जो बॉडी है, अब उसमें जो जितने भी डैमेज्ड सेल होते हैं ना, जो अब बिल्कुल बेकार हो गए हैं, सो अगर हम अपने फूड इनटेक को रेस्ट्रिक्ट करते हैं तो हमारी बॉडी को खुद को रिपेयर करने का टाइम मिलता है। सो अब जो हमारे डैमेज सेल हैं उसको हमारा शरीर खुद ही खाना शुरू कर देता है, उससे एनर्जी लेना शुरू कर देता है और उसको रिसाइकलिंग प्रोसेस में यूज़ करना शुरू कर देता है नए सेल्स के जनरेशन के लिए। ये एक नेचुरल रिसाइकलिंग प्रोसेस है जो बॉडी में अपने आप ही स्टार्ट हो जाता है जब आप बॉडी को वो समय देते हैं। अगर हर समय आप बॉडी को बिजी रखते हैं, डाइजेशन में ठूसम ठूस मचाए रखते हैं, तो ये autophagy स्टार्ट नहीं हो पाता और आप ठूसम ठूस मचाकर फैल भी जाते हैं और बहुत सारी बीमारियों के शिकार भी हो जाते हैं। आपके अंदर एनर्जी नहीं रहती है, तरह तरह की बीमारियां आपके गले पड़ जाती हैं ना, डायबिटीज़ से लेकर कैंसर से लेकर आपकी न्यूरो डीजेनरेटिव डिजीज़ इतनी सारी, आप चाहे वो भले ही एंग्जाइटी हो, आपकी मेमोरी का इशू आ जाए, अल्जाइमर आ जाए, आपको कुछ भी किसी भी तरीके की पार्किंसन डिजीज़, अनेकों तरीके की शारीरिक और मानसिक बीमारियाँ आपके गले पड़ जाती हैं, आपको आईबीएस हो जाता है उससे और बहुत तरह तरह की और भी आपको इश्यूज़ आने लग जाते हैं। सो autophagy एक नेचुरल ऐसा रिसाइकलिंग प्रोसेस है जो हमारे शरीर में अपने आप स्टार्ट होता है अगर हम अपने सिस्टम को सपोर्ट करते हैं। तो इन्होंने इस पर बहुत काम किया और इनकी जो फाइंडिंग्स रही उसके लिए इनको 2016 में नोबेल प्राइज़ मिला। अब हमने जो हमसे इतने लंबे समय से कहा जा रहा था, इतना हमारे घर में हमने देखा ना कि बात बात पर इतना व्रत वगैरह का कॉन्सेप्ट है और इसको धर्म से भी इसलिए जोड़ा गया ताकि लोगों के लिए विश्वास बढ़ाना और शिद्दत से फॉलो करना आसान हो जाए। लेकिन वो कहते हैं ना, हम अपना रास्ता निकाल ही लेते हैं, जो हमें मतलब समझना होता है वो हम समझ ही लेते हैं। तो व्रत को भी हमने बिल्कुल बर्बाद करके रखा है। बहुत ही कम परसेंटेज ऐसी है जो कभी फास्टिंग करती भी है तो प्रॉपर फास्टिंग करती है, वरना फास्टिंग के नाम पर और दावतें चलती हैं घर में कि आज व्रत है तो आज ये ये पकवान बनेंगे। सो autophagy आप ही के लिए अच्छा है, हम सबके शरीर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसा मैंने बताया कि नेचुरल रिसाइकलिंग प्रोसेस है और इसमें डैमेज सेल्स को रीयूज़ किया जाता है एनर्जी के लिए या फिर उससे नए सेल्स को जनरेट करने के लिए। तो ये सपोर्ट मांग रहा है, सिर्फ हमारा सपोर्ट मांग रहा है, क्योंकि क्या है कि कुछ कंट्रोल हमारे हाथ में भी है। अगर हम फूड जो कैलोरीज हैं या फिर जो इंटेक है उसके रेस्ट्रिक्शंस नहीं लगाएंगे, एक्सरसाइज नहीं करेंगे, तरह तरह से सपोर्ट नहीं करेंगे अपने सिस्टम को, तो ये प्रोसेस स्टार्ट नहीं होता है। बस अब आप क्या करते हैं, रात को 10 बजे भी खाकर 11 बजे भी, जो लोग रात को जागने वाले होते हैं ना, वो लोग भी क्या है बहुत लेट खाते हैं और खाकर एकदम सो जाते हैं। तो वो जो सोने वाले घंटे होते हैं, अब उसमें डाइजेशन भी चल रहा है, तो autophagy कहाँ से स्टार्ट होगी? क्योंकि पहले तो क्या है, जो प्रॉपर आपने ओवरलोड किया हुआ है उसका डाइजेशन होना है, उसके बाद रिपेयरिंग प्रोसेस स्टार्ट होता है। सो, लोगों के शरीर के पास जो अंदर की शक्ति है उसके पास बहुत कम समय होता है इसको स्टार्ट करने के लिए। इसलिए अब लगातार शारीरिक और मानसिक बीमारियां बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही हैं, क्योंकि शरीर और मन एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। जो शरीर है वो मन का दृश्य हिस्सा है और जो मन है वो शरीर का अदृश्य हिस्सा है। तो चलिए अब समझते हैं कि इस autophagy के लिए अगर आप सपोर्ट करते हैं तो आपको क्या-क्या बेनिफिट होंगे। सेल्यूलर रिपेयर होगी, मेंटेनेंस होगी, जैसे मैंने अभी बताया कि नेचुरल हमारा ये एक रिसाइकलिंग हीलिंग प्रोसेस है, तो इससे अंदर की सारी रिपेयर होती है और ये प्रमोट करता है लॉन्जिविटी, यानी कि लॉन्ग लाइफ को। आपकी लाइफ लंबी होती है, एकदम हैप्पी हेल्दी लाइफ को आप इंजॉय करते हैं। और ये प्रोटेक्शन देता है अगेंस्ट न्यूरो डीजेनरेटिव डिजीज़ेस, जैसे भी मैंने बताया आपको ना कि पार्किंसन डिजीज़ हो गई, अल्जाइमर डिजीज़ हो गई, आपकी एंजाइटी, डिप्रेशन, मेमोरी से कॉग्निटिव, इतने सारे जो डिसऑर्डर्स होते हैं उन सब से आपको प्रिवेंट करता है, क्योंकि शरीर और मन एक ही से जुड़े हुए हैं ना। तो आपको समझना है कि ये autophagy को आपको स्टिमुलेट करने में हेल्प करनी है। आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, कैंसर प्रिवेंशन करता है, मेटाबॉलिक benefits मिलते हैं इससे और मसल्स हेल्थ आपकी इंप्रूव होती है। तो ये इतने सारे बेनिफिट हैं autophagy के लिए। और जैसे मैं बता ही चुकी हूँ कि इसमें आपको बस थोड़ा सपोर्ट करना था अपनी बॉडी को और बस उसके बाद ये एकदम से अपने आप ही चालू रहती है, उसमें आपको कुछ नहीं करना होता और अपने आप ही आपका शरीर आपका ख्याल रख रहा होता है। अंदर उस प्रोसेस के चलने से आपकी ही उम्र बढ़ रही होती है। तो चलिए आगे समझते हैं कि कैसे हम इसको एक्टिवेट करें। इसके तरीके हैं बहुत सारे। इंटरमिटेंट फास्टिंग बहुत ही पॉपुलर कंसेप्ट है आजकल, कोई ये नहीं कह सकता मुझे नहीं पता, जिसमें कि एक आपकी ईटिंग विंडो होती है 8 आवर्स की और 16 आवर्स की आपकी फास्टिंग होती है। तो उस 8 घंटे में आपको खाना होता है। अब लेकिन 8 घंटे का मतलब ये नहीं कि छूट मिली तो टूट पड़ो, नहीं, जितना नेचुरल भूख है उस हिसाब से आपको उस 8 घंटे की 8 आवर्स की विंडो में खाना होता है और 16 आवर्स का रेस्ट देना होता है, ताकि आपका डाइजेशन बहुत अच्छे से कंप्लीट हो सके एंड फिर autophagy स्टार्ट हो सके। तो आपके अंदर आपको नहीं पता कि हो सकता है आपने 4 महीने पहले, 6 महीने पहले भी कुछ खाया, उसका कोई पीस अंदर अभी भी सड़ रहा है और वो बीमारियां पैदा कर रहा है। लेकिन जब आप अपने सिस्टम को सपोर्ट करते हैं तो उसका एक नेचुरल क्लेंसिंग प्रोसेस है जिसे हम autophagy कहते हैं, रिसाइकलिंग प्रोसेस है, वो एक्टिवेट हो जाता है। तो इंटरमिटेंट फास्टिंग, लेकिन अब इंटरमिटेंट यानी कि वो विंडो सेट करने का मतलब ये नहीं है कि खूब पकौड़े चल रहे हैं, खूब जंक फूड चल रहा है, भाई आठ ही घंटे खाना है, ओवरलोड कर दो सिस्टम को, नहीं, फिर वो आठ घंटे की विंडो को सेट करने का भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। पूरी तमीज़ में घर का मौसम के अनुरूप खाना बहुत अच्छी तरीके से धीरे धीरे शांत मन से चबाकर खाना होता है। देखो ज़िंदगी आपकी है, लंबा जीना चाहते हो, शरीर और मन को पूर्ण स्वास्थ्य में रखना चाहते हो, आनंद लेना चाहते हो तो कर लेना, और नहीं ऐसा करना है तो कोई बायोलॉजिस्ट सिखा ले या साइकोलॉजिस्ट सिखा ले, आप पे कोई फ़र्क पड़ने वाला है नहीं। हम लोग अपना अपना काम कर रहे हैं। तो अब फूड के बहुत सारी गड़बड़ी निकलती हैं। जब मेरे पास इतने सारे क्लाइंट्स आते हैं तो हम उनका फूड के बारे में पूछते हैं, तो उन्होंने तो बस फूड में अति कर रखी होती है, मतलब हद से ज़्यादा ही गलतियां कर रखी होती हैं, इसलिए मेंटल हेल्थ से भी सफ़र करते हैं, क्योंकि इसका बहुत डीप कनेक्शन है आपकी मेंटल हेल्थ से, इसलिए मैं आपको ये समझा रही हूँ। तो समझना है हमें कि हमें अपने अंदर के सिस्टम को सपोर्ट करना है, तभी कुदरती शक्ति हमारे लिए काम करेगी, वरना सब कुदरती शक्तियाँ हमारे अगेंस्ट काम करेंगी। अगर ऐसा है कि आपसे इतना सिक्सटीन आवर्स की फास्टिंग डेली नहीं की जाती ना, तो आप क्या करना है, देखो आप कैलोरीज रेस्ट्रिक्शंस कर सकते हो। और वैसे ये जो इंटरमिटेंट फास्टिंग है, इसलिए मैंने आपको बताई क्योंकि नॉर्मल अगर मैं आपको ऐसे बताऊं कि लॉन्ग फास्टिंग, जैसे कि आप एक दिन सिर्फ वाटर फास्टिंग करो कि पूरा हफ्ते में एक दिन आप कुछ और मतलब वाटर लो, तो कई लोगों के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। या केवल जूसेस ले लो, या, या केवल कोई एक फ्रूट डिसाइड कर लो कि मुझे पूरे दिन में लेना है, वो मुश्किल हो जाता है कई बार। लेकिन ये वाली जो फास्टिंग है ये मतलब मोस्टली लोगों के लिए आसान होती है, कर सकते हैं अगर करना चाहें तो। तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। नहीं तो मैं पर्सनली रिकमेंड जो आपको करूँगी वो हफ्ते में एक बार आपको लिक्विड डाइट पर जाना चाहिए, क्योंकि ऐसा होना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कि आप बिल्कुल ही वाटर पे चले जाएं। अगर आप जा सकते हैं, अपने अंदर इतनी शक्ति को आप महसूस करते हैं अपनी सामर्थ्य के हिसाब से, ये सामर्थ्य आपके पैसे की नहीं है, सामर्थ्य आपके शरीर की है। अगर आप कर सकते हैं तो आपको वो करना चाहिए वाटर फास्टिंग, जिसमें कि आपको बस केवल वाटर लेना है, बाकी और कुछ सॉलिड, सेमी सॉलिड और कुछ लिक्विड फॉर्म कुछ नहीं लेना। नहीं कर सकते तो जूस पर चले जाइए या किसी एक फ्रूट को सिलेक्ट कर लीजिए, मौसम के अनुरूप जो आ रहा है उसकी कर लीजिए। नहीं तो ये एट आवर्स की विंडो वाली फास्टिंग तो है ही। अब ये भी नहीं कर सकते तो कैलोरीज का रेस्ट्रिक्शंस कर दीजिए आप, जंक फूड वगैरह का तो टाटा बाय बाय कर दीजिए, और वैसे भी आपका पोर्शन साइज़ को रिड्यूस कर दीजिए, थोड़ा कैलोरीज रेस्ट्रिक्ट कर लीजिए, क्योंकि जैसे ही आप खा रहे होते हैं तो एक हल्की सी छोटी सी डकार सी आती है ना हमें, जो पता चल आती है कि हाँ भाई अब अंदर का सिस्टम फुल है। हमारे अंदर इतने सेंसर्स फिट हैं जो हमें बता देते हैं कि हाँ भाई अब तुम्हारा हो चला है, और ये जितना थोड़ा सा गैप बचा है इसे छोड़ भी दो, है ना, वरना बड़ी मुश्किल हो जाएगी। डाइजेशन प्रोसेस में हेल्प करो तो थोड़ा सा पोर्शन छोड़ दो।
तो अब आप ऐसा कर लेते हैं तो भी आप सपोर्ट करते हैं autophagy को एक्टिवेट करने में। एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी है, फिज़िकल एक्सरसाइज, ब्रीदिंग, मेडिटेशन, हर तरीके की एक्सरसाइज, मूवमेंट, एरोबिक्स करते हैं, डांस करते हैं, वॉक करते हैं, किसी भी तरीके से आप बॉडी को स्ट्रेच करते हैं, कुछ भी एनी फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा हेल्प करती है autophagy को स्टिमुलेट करने में, एक्टिव करने में। तो आपको ये ज़रूर करना होता है, इसीलिए तो हर वीडियो में इतना समझाती हूँ एक्सरसाइज, एक्सरसाइज, एक्सरसाइज। कितना मानते हो ये तो आप ही को पता होगा। और लो कार्बोहाइड्रेट डाइट, अब लो कार्ब्स डाइट लेते हैं ना, कीटो डाइट भी बड़ी फेमस है ना, है ना। सो आपको क्या करना है, लो कार्ब्स कर देना है। आप आपको ये समझाने की ज़रूरत तो है नहीं कि कार्ब्स किस में होता है, सब पढ़े लिखे है, है ना, नहीं तो गूगल बाबा तो है ही, तो गूगल कर लेना। तो लो कार्ब्स डाइट, जितना आप कार्ब्स लो लेते हो तो उतना ही, क्योंकि कार्ब्स को डाइजेस्ट करने में ज़्यादा टाइम लगता है। तो कीटो डाइट वो वेट लॉस के लिए जो लोग लेते हैं वो इसीलिए कार्ब्स हटा देते हैं उसमें से, ताकि वेट लॉस जल्दी हो जाए एंड जल्दी डाइजेशन पूरा हो और autophagy एक्टिवेट हो जाए। तो हर तरीके की जो डाइट आजकल फैंसी भी डिज़ाइन की जा रही है, उस सबके पीछे कॉन्सेप्ट autophagy का ज़रूरी है। और है आपका न्यूट्रिएंट टाइमिंग, है ना। अब आपने मतलब हर चीज़ को आपको ऐसे समझना होता है कि भाई समय होता है। अब आपने कोई भी न्यूट्रिशन फूड लिया या कुछ भी ऐसा लिया, तो आप उल्टे सीधे टाइम ले रहे हो, मतलब जिस टाइम एनर्जी की ज़रूरत नहीं है उस टाइम पर भी आप एनर्जी ले रहे हो, तो क्या ये मतलब, अ, फ़ायदेमंद है? क्या आपकी बॉडी इतना उसको पचा पाएगी, डाइजेस्ट कर पाएगी? नहीं। एक्सेसिव एनर्जी आपकी रहेगी तो आपका माइंड भी एक्टिवेट रहेगा, आप रेस्टलेस रहोगे, फिर उठोगे तो फिर कुछ ना कुछ उल्टी सीधी हरकतें करोगे, तो उस सब से आप बॉडी के नेचुरल प्रोसेस को डिस्टर्ब करते हो। तो हर चीज़ के लिए आपको एक टाइम भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आप उल्टे सीधे टाइम पर आप सपोर्ट कर रहे हो लेकिन आपने टाइमिंग का ख्याल नहीं रखा, मतलब आपने फूड का ध्यान रखा लेकिन आपने टाइमिंग का ध्यान नहीं रखा, तो वो भी गड़बड़ हो जाती है। और आपका फूड, हाँ कुछ फूड है ऐसे पर्टिकुलर, जैसे जिंजर हो गया आपका, गार्लिक हो गया आपका, आपके, अ, हल्दी हो गई आपका, अ, ग्रीन टी हो गया, ये सब भी क्या है बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं autophagy को स्टिमुलेट करने के लिए। तो अभी गार्लिक अगर सब नहीं खा सकते, लेकिन जिंजर हर घर में खाया जाता है, हल्दी हर घर में ही यूज़ होती है, ठीक है। तो आप ये सब, अ, ज़रूर अपनी डाइट में लें। मतलब सिर्फ दो चीज़ें भी अगर आपने ले ली है कि एक तो अदरक और एक आपने हल्दी का सेवन अगर डेली, जैसे हल्दी आपने दूध में एक पिंच या फिर अदरक आपने थोड़ा सा ऐसे सैलेड की तरह उस काट के उसमें नमक नींबू लगाकर, तो ये सब भी autophagy को बहुत ज़्यादा स्टिमुलेट करते हैं, इस तरीके के नेचुरल फूड जो कि घर में अवेलेबल होते हैं, तो ये भी आपको बहुत हेल्प करते हैं। इसी तरीके से हीट एंड कोल्ड एक्सपोजर, आपने सोना बात के बारे में सुना होगा ना, जब या फिर किसी भी तरीके से आप हीट देते हैं बॉडी को तो उससे भी आपकी autophagy एक्टिवेट होती है, या फिर बहुत ज़्यादा कोल्ड शावर लेना, उससे भी आपकी autophagy स्टिमुलेट हो जाती है, एक्टिव हो जाती है। तो इस तरीके से आप ये सब एक्टिवेट कर सकते हैं आप autophagy को। अब कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो रोक देते हैं उसे, इन्हें इनहिबिट कर देते हैं, तो वो है कांस्टेंट ओवर ईटिंग। जब ठूसम ठूस मचाई हुई होती है तो autophagy नहीं एक्टिव होती। क्यों? क्योंकि डाइजेशन का ही काम लगा रहता है, रिपेयर कब होगी, नहीं हो सकती।
हाई इंसुलिन लेवल्स, अगर बहुत ज़्यादा आप शुगर लेते हैं, आपके अंदर ऑलरेडी बहुत हाई इंसुलिन है और आप तब भी, भी बाज नहीं आ रहे हैं, खूब मीठा मीठा पेलते हैं आप इस तरीके से। और ये जो लोग कहते हैं ना कि नहीं हम तो शुगर वैसे नहीं लेते, हम तो कुछ ऐसा मीठा नहीं खाते हैं, चिप्स और आपके जो आप कोल्ड ड्रिंक वगैरह टाइप के जो जंक फूड्स होते हैं ना, ये सब चीज़ें जो आप जो मीठे मीठे आजकल बहुत हर तरीके के वो आते हैं, आप बिस्किट्स खाते रहते हो, ये जो इस तरीके की चीज़ें होती हैं उस सब में भी ये सब होता है। तो आपको समझना है कि लोगों को सिर्फ ये नहीं कि हम चीनी ही नहीं खाते हैं, अदर फॉर्म में भी आपके बहुत ज़्यादा मीठा शरीर में जा रहा होता है। और है आपका एक्सरसाइज, एक्सेसिव अल्कोहल कंजम्पशन। अगर बहुत ज़्यादा आप अल्कोहल लेते हैं, अल्कोहल आयुर्वेद में भी थोड़ा बताया गया लेकिन बहुत लिमिटेड मात्रा में, दवाई की तरीके से। लोगों ने सबको बिल्कुल इतना डिस्टॉर्ट कर दिया और अभी लोग बहुत अल्कोहल लेते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा अल्कोहल लेते हैं तो उससे भी autophagy आपकी एक्टिवेट नहीं होती है। अब आप कैसे इसको प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट कर सकते हैं डेली लाइफ में, बहुत ही आसान है। स्टार्ट करें इंटरमिटेंट फास्टिंग से, एट आवर्स की विंडो सेट करें, सिक्सटीन आवर्स की, और कर सकते हैं तो हफ्ते में एक बार ज़रूर पूरा पूरे दिन फास्ट रखें। रेगुलर एक्सरसाइज ज़रूर करें, बैलेंस डाइट ज़रूर लें। मौसम के अनुरूप अगर आप अपना पोर्शन साइज़ अपने शरीर की मांग के अनुसार रखते हैं तो वही बैलेंस डाइट होती है। हाइड्रेटेड रहें, पानी वानी पीते रहे अच्छी तरीके से, नारियल पानी, नॉर्मल पानी ज़रूर पीना है और अपनी बॉडी को सुनें। अब इसका मतलब ये भी नहीं है कि फास्टिंग का मतलब है कि अच्छा ओ, हफ्ते में एक बार फास्टिंग करने से इतना फ़ायदा होगा, अगर मैं हफ्ते में दो बार या तीन बार फास्टिंग कर लूँ तो नहीं भाई, शरीर के सामर्थ्य के हिसाब से शरीर को सुनो। अगर उसको खाने की ज़रूरत है, आप बहुत ही ज़्यादा लो एनर्जी फील कर रहे हैं, है ना, आपका बीपी लो हो रहा है, बिल्कुल ही ऐसा हो रहा है, तो आप ऐसा नहीं कि बिल्कुल तरसाओ कि नहीं autophagy को मुझे एक्टिवेट करना है। बॉडी को सुनो अपनी, समझो अपनी बॉडी को, आपकी बॉडी आपसे सब कुछ बताती है, तो आप उसे जितना सुनोगे उतना समझोगे उतना अच्छी तरीके से आप सपोर्ट करोगे। सो, ये है प्रैक्टिकल टिप्स autophagy को स्टिमुलेट करने के लिए। देखो अब और देर मत करो अपने शरीर और मन को ठीक करने के लिए, क्योंकि अगर आप मन को ठीक करना चाह रहे हो तो आपको शरीर को भी ठीक रखना पड़ेगा, क्योंकि शरीर और मन एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। इसीलिए बायोलॉजिस्ट और साइकोलॉजिस्ट मिलकर काम करते हैं, तभी पूरी तरीके से आपको ओवरऑल हेल्थ मिलती है, physical mental health, overall wellbeing के लिए आपको दोनों लेवल पर काम करना होगा। तो इस वीडियो को बाकी सभी लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि सब लोग अवेयर हो सकें और बहुत अच्छी तरीके से वो अपने आप को पूरी तरह से रीजनरेट करने में मदद करें, क्योंकि आप बस अपने हिस्से की एक ज़िम्मेदारी निभा देंगे, इस वीडियो को शेयर कर देंगे। अब दूसरे की मर्ज़ी है कि वो करे या ना करे, लेकिन आपको जो इससे सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलेगा ना एक, वो बहुत ही ज़्यादा अनमोल होता है। तो इसलिए आप इस वीडियो को ज़रूरी शेयर कर दें। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके रखें, ऐप को डाउनलोड करके रखें और अपना खास ख्याल रखें।